सारी स्टुएंट्स पिछली वीडियो में बात करते करते हैं वीडियो जो है मिड में ब्रेक आउट हो गई ही यूट्यूब के हैंग हो जाने के कारण तो इसी लिए अब मैं उसी वहीं से कॉंटिन्यू कर रहा हूं जो आज का लेक्चर का जो लास्ट हिस्स है तो वो कहता है कि वो लोग जो हैं बाकी सब इदर इदर की चीज़ों के उपर बात करते हैं सिवाए लव या मैरिज प्रपोजल के और क्या में रिजन था कि उन दोनों के अंदर जो अपने अमीर होने का जो एक प्राइड था जो घमड था उन दोनों को जुकने नहीं दे रहा था वो दोनों अपनी सुपरियॉर्टी को एक दूसरे को शोग करना चाते थे और इस बीच में वो दोनों भूल गए कि जो Lomo का आने का कारण Lomo भी भूल गया वो marriage proposal के लिए है Natalia भी भूल गई कि वो Lomo से कुछ पूछ रही थी उसका अंसर उसको अभी तक नहीं मिला फिजूल की बहांस में वो लो गिंडल्ज हो गया It is quite humorous that they talk about everything except love or their marriage proposal but before Lomo and Natalia could talk on the subject of marriage proposal they start curling over the ownership of a piece of land named Oxen Meadows इससे पहले कि Lomo अपने आने का कारण बता पाता Natalia जान पाती या वो अपने marriage proposal के उपर बाते कर पाते जो उनके बीच में एक लड़ाई शुरू हो जाती है एक जमीन के टुकडे के को लेकर और वो लड़ाई का कारण क्या था कि Lomo भी ये कहता था कि वो जमीन का जो टुकड़ा है वो Lomo का है और उन्हों ने, Lomo's ने वो टुकड़ा चुकड़ा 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 को पहले फ्री में यूज़ करने के लिए दिया था वो भी ये जमीन का टुकड़ा तुम लोगो ने नहीं हमें दिया ये जमीन का टुकड़ा हमेशा से हमारा ही था और इसका रिजल्ट क्या होता है वही चीज़ जो मैं अभी समझा के अटा हूं कि लोगो ये कहता है कि ये जो अक्सन मीडोज है ये उसका है और उनके पूरवजों ने चुकड़ा चुकड़ा को ये फ्री आफ कॉस्ट उसे यूज़ करने के लिए दिया था इसका कोई सबूत नहीं है कि जो लुमोव कह रहा है वो ऐसा है और वो यही कहती है कि ये जो जमीन का टुकड़ा है वो हमेशा से उन्हीं का रहा है और सून दियर आर्गमेंडेशन एंटर इंटर इंट आ हिटिट डिवेट एंड बोथ स्टार्ट फाइटिंग एंड क्व भड़ा करना शुरू कर देते हैं दे स्टाट भीजिंग एंड उसे रोजव एंड जूज लेंगेज और एक दूसरे के लिए वो गल्च शब्दावली का एक दूसरे को इंसल्ट करने का कोई मौकानी शूड़ते एक दूसरे के साथ बहुत बुरा बिहेव करते हैं so we see that there is no sense of understanding between them तो इससे हमें clear हो जाता है उन दोनों के बीच में किसी परकार की भी understanding नहीं थी अब यहाँ पर understanding की बात क्या है फिर शादी होने जा रही है शादी के बात दोनों युनाइट हो जाएंगे जो लूमोफ का है वो नाटालिया का हो जाएगा जो नाटालिया का हो जाएगा इसमें लडाई करने की या बहस करने की तो जरूरत ही नहीं क्योंकि जब शादी होती है तो दो लोग युनाइट हो जाते हैं वहाँ पर मैं और मैं हम में change हो जाते हैं यानि कि वह प्रापर्टी की जो ownership है ultimately अगर लुमोव की भी थी तो वह लुमोव की ही हो जानी थी और निटैलिया की थी तो वह भी निटैलिया की ही हो जानी थी तो ऐसा कोई इशू नहीं था जिसकी उपर इतनी बड़ी लड़ाई की जाए बट उन लोगों को अपनी सुप्रिराइटी शो करनी थी इसलिए उन्होंने ये दिखाया कि उनके बीच में अंडरसेंडिंग का कोई लेवल नहीं है और इसी लिए वो इस फिजूल सी चीज की उपर लड़ना शुरू कर देते हैं वट दे थिंग शॉक्स अस इस एट लली चुगुग इंस्ट ऑफ स्टॉपिंग देम फॉर फाइट हिमसेल स्टार्ट अब्यूजिंग लूमो और इस फैमिली विद नटैलिया लूमो लीवस दा हाउस अफ चुगुग इंबेट हेल्थ कंडिशन्स ठीक है सबसे जदा जो पहली बार की लड़ाई में हैरान कर देता है कि फादर को तो चाहिए था कि इन दोनों की लड़ाई को रोगता बंद करता बट वो तो खुद नटैलिया का साथ देता है लूमो को बहुत ज़्यादा इंसल्ट कर देता है इतना ज़्यादा इंसल्ट कर देता है कि उसकी जो बिमारी है लूमो की उपर हावी हो जाती है और एक बहुत ही बुरी healthy condition में वो उनका घर छोड़के चला जाता है तो ये था हमारे question का आज first part का question का first part और बाकी का जो question हम लोग कर डिसकस करेंगे कोई सीचीज की कोई problem में आप लोग comment section में या whatsapp के आप पर मेरे साथ contact कर सकते हो don't forget to like, subscribe and share my channel thank you